नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज हम बहुत ही अच्छी सी Moral story लेके आए हैं जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए अपनी स्टोरी के टाइटल पे नज़र डालते हैं। तो स्टोरी का टाइटल है Gossip is Bad. Gossip means होता है बात करना, गपशप करना, मीन्स किसी के बारे में बात करना, अफवाह फैलाना, मीन्स जो इम्पोर्टेंस बातें नहीं होती उन सब उन सबको गॉसिप कहते हैं। Gossip is bad, bad means होता है ख़राब, गपशप ख़राब है, मीन्स गपशप करना ख़राब आदत है। मीन्स किसी के बारे में बात करना, आ, बुराई बात करना मीन्स वो ख़राब आदत है। तो इसी के इसी पर स्टोरी है। तो चलिए अब स्टोरी पर नज़र डालते हैं। Charles and Peter always gossiped about other people. Charles and Peter means दो लड़के हैं, चार्ल्स और पीटर। वो ऑलवेज हमेशा गॉसिप्ड, गॉसिप मतलब बातचीत किया करते थे, गपशप किया करते थे, अबाउट बारे में, अदर दूसरे, पीपल्स मीन्स दूसरे लोगों के बारे में वे दोनों हमेशा ही बातें किया करते थे। मतलब आप लोगों को तो पता ही होगा कि गॉसिप किसे कहते हैं। जब दो लोग, तीन लोग, चार लोग मिलकर बातें करते हैं और कुछ भी बातें हो सकती हैं, या फिर वो किसी के बारे में भी हो सकती है, या किसी की बुराई हो सकती है, या किसी चीज़ की अफवाह हो सकती है, तो उसे ही गॉसिप कहते हैं। तो वही चार्ल्स और पीटर वे हमेशा ही दूसरे लोगों के बारे में बातें किया करते थे। Their Their wizard friend had often explained to them. Their means Charles और पीटर के जो विजर्ड मीन्स होता है जादूगर, जो एक मतलब उन लोग का एक फ्रेंड था, दोस्त था, जो जादूगर था, हैड ऑफन, ऑफन मीन्स बहुधा, बार बार, एक्सप्लेन्ड विस्तार से, टू देम मीन्स उन्हें बार बार बताया था, विस्तार से बताया था चार्ल्स और पीटर को, द इम्पोर्टेंस, इम्पोर्टेंस मीन्स महत्व, ऑफ रेस्पेक्टिंग, रेस्पेक्टिंग मतलब आदर करना, सम्मान करना, अदर्स दूसरों का। और उसने कहा था, जो उसका विजर्ड फ्रेंड था मीन्स जादूगर दोस्त था, उसने कहा था कि हमें लोगों का सम्मान करना चाहिए, न कि उनके बारे में मीन्स गलत बातें करनी चाहिए। बट परंतु लेकिन, दे नेवर वे कभी नहीं, लिसन, लिसनड मतलब सुने थे, टू हिम मीन्स जो विजर्ड फ्रेंड था उनका, वो उसकी बातों को वे कभी नहीं मानते थे। जबकि उनका फ्रेंड जो था उन्हें समझाता था कि बातें करना किसी के बारे में गलत बात है, हमें सम्मान करना चाहिए, ना कि उनका उनके बारे में इधर इधर उधर की बातें करनी चाहिए। तो पर वो दोनों फ्रेंड सुनते ही नहीं थे। वन डे एक दिन, द विजर्ड डिसाइडेड जो जादूगर था, डिसाइडेड तय किया, टू टीच, टीच मीन्स होता है पढ़ाने का, शिक्षा देने का, देम उन दोनों को, अ लेसन एक पाठ। और उसने जो उनका जादूगर फ्रेंड था उसने सोचा क्यों ना इनको एक पाठ पढ़ाया जाए, मीन्स उनको कुछ सिखाया जाए कि जो ये जो बातें करते हैं दूसरों के बारे में वो छोड़ दें दोनों। द नेक्स्ट डे, अगले दिन, व्हेन जब चार्ल्स एंड पीटर, चार्ल्स और पीटर वेयर सिटिंग बैठे हुए थे in the class, in the class means अपनी क्लास में, अपनी कक्षा में जिसमें वो पढ़ते थे, क्योंकि वो तो बच्चे थे तो इस वजह से वो स्कूल में पढ़ते थे, तो जब वो अपने क्लास में बैठे हुए थे, द विज़र्ड जो जादूगर था, स्टार्टेड शुरू कर दिया, स्पीकिंग बोलना, on the emergency speaker, on पर द इमरजेंसी आपातकालीन जी मीन्स जिस पे कोई तुरंत की सूचना दी जाती है उस स्पीकर पे, लाउड स्पीकर पे वो जो विजार्ड था बोलना शुरू कर दिया। Ding dong means, ding dong means जब भी हम कुछ भी बोलते हैं डिंग डोंग, तो उस वजह से मतलब कि वो ऐसा बोला डिंग डोंग अटेंशन, मतलब कहा कि डिंग डोंग अटेंशन मीन्स उस माइक पे बोला, अटेंशन मतलब सावधान। चार्ल्स थिंक्स, जो चार्ल्स है थिंक्स सोचता है, रॉबर्ट जो रॉबर्ट है is a very ugly boy, ugly means होता है मीन्स बदसूरत, खराब, और चार्ल्स सोचता है कि रॉबर्ट बहुत ही ख़राब लड़का है, अगली है, बदसूरत लड़का है। एंड और he would not like to be his friend, और ही वुड नॉट लाइक और वो नहीं मतलब पसंद करता है टू बी हिज फ्रेंड मतलब उसका फ्रेंड होना उसे पसंद नहीं है। आ, ये सब चार्ल्स के बारे में आ, जो बता रहा है विजार्ड, क्योंकि चार्ल्स और पीटर हमेशा गॉसिप किया करते थे, तो इस वजह से उन्हें सीख देने के लिए विजार्ड जो था वो माइक पे ये सब चीज़ें बोल रहा है। चार्ल्स फेल्ट एम्बेरस्ड, एम्बेरस मतलब होता है शर्मिंदा होना, घबरा जाना। चार्ल्स जो जब ये सब बातें विजर्ड बोलने लगा कि रॉबर्ट के बारे में वो ऐसा सोचता है और रॉबर्ट को अपना फ्रेंड बनाना नहीं चाहता है, जो भी हो, तो चार्ल्स इस ये जब ये सब चीज़ें सुनकर एम्बेरस्ड होने लगा, मीन्स घबराने लगा, शर्माने लगा। He hid his face, hid means होता है छुपाना, हिज फेस अपने फेस को, अपने चेहरे को, बिहाइंड पीछे, अ बुक। वह जब ये सब चीज़ें सुना तो वो शर्मा के, शर्मिंदा होकर अपनी जो फेस को बुक के नीचे छुपाने लगा। द स्पीकर स्पोक अगेन, जो स्पीकर था, वक्ता था, स्पीकर मीन्स वक्ता, स्पोक मीन्स बोला, अगेन फिर से कहा, अटेंशन सावधान। पीटर इज थिंकिंग, पीटर सोचता है, थिंकिंग मीन्स सोचना, दैट कि एंटनी विल्सन, उसके क्लास में कोई लड़का होगा उसका नाम एंटनी होगा, तो उसके बारे में कह रहा है कि पीटर सोचता है एंटनी विल्सन, जो एंटनी विल्सन है, इज़ अ Is a means है, fat and foolish guy, fat means मोटा एंड और फुलिश मूर्ख गाय मीन्स मूर्ख आदमी, मूर्ख लड़का। और फिर दूसरी बार पहले तो चार्ल्स के बारे में बताया कि चार्ल्स ये सोचता है रॉबर्ट के बारे में, और फिर विजर्ड ने बताया कि पीटर ये सोचता है एंटनी विल्सन के बारे में कि वो मोटा है और मूर्ख है। पीटर फेल्ट, पीटर ने महसूस किया, लाइक, लाइक मीन्स जैसे कि running out, running out means बाहर भाग जाना, ऑफ द क्लासरूम, क्लासरूम से बाहर, टू हाइड। और पीटर को ऐस-, ऐसा लगा कि वो बाहर भाग जाए और वो छुप जाए कहीं, टू हाइड मीन्स छुप जाए, क्योंकि उसके, उसने पीटर के बारे में बताया कि पीटर एंटनी के बारे में ऐसा सोचता है, तो उसे लगा क्यों ना वो बाहर भाग, क्लासरूम के बाहर भाग के छुप जाए। Throughout the day, throughout the day means दिन भर, द स्पीकर जो वक्ता था, जो बोलने वाला था, जो माइक में बोल रहा था, रिवील्ड, रिवील्ड मतलब होता है प्रकट करना, खोलना, the inner most thoughts of Charles and Peter. Inner most means होता है अंत, अंतर्मन मीन्स अ, अन, जो अंदर की बातें थीं, गुप्त बातें थीं, जो चार्ल्स और पीटर की सीक्रेट बातें थीं, जो उनके भीतर में जो भी था, उन सब थॉट्स, उन सब विचारों को of Charles and Peter, Charles and Peter के विचारों को जो इस, वे आपस में बातें करते थे, उन सभी बातों को स्पीकर ने माइक में खोल दिया। मीन्स सभी बातों को उसने बहुत ज़ोर ज़ोर से लोगों को, पूरे स्कूल को उसने सुनाया। एंड और देयर, देयर उनके, लिटिल गॉसिप से छोट, लिटिल मीन छोटे, गॉसिप जो छोटी छोटी बातें वे लोगों के बारे में बात करते थे, उन सभी चीज़ों को उस माइक में जाकर विजर्ड ने खोल दिया। मीन्स सभी बातों को, अ, पूरे स्कूल को बता दिया। Then the two of them, two of them means उनमें से दो जो थे, Charles and, uh, Peter went over गए टू द स्पीकर, स्पीकर के पास गए, वक्ता के पास गए। Crying with apology, crying means होता है रोना, विथ अपोलॉजी मीन्स रोते रोते उन्होंने माफ़ी मांगी, अपोलॉजी मीन्स माफ़ी मांगना। दे प्रॉमिस्ड, उन्होंने वादा किया, नॉट टू गॉसिप, गॉसिप नहीं करने का मीन्स बातें नहीं करने का, एनी मोर बिल्कुल भी नहीं। अब, अब उन्होंने कहा कि हम वादा करते हैं अब से हम लोग गॉसिप नहीं करेंगे। अबाउट बारे में, अदर पीपल दूसरे लोगों के बारे में उन्होंने कहा कि विजर्ड से कहा, जादूगर से कहा कि अब से हम दूसरे लोगों के बारे में कभी भी गॉसिप नहीं करेंगे। और फिर उन्होंने इस बात के लिए बहुत ही, अ, विजर्ड से माफ़ी मांगी। सो, ये स्टोरी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें, अ, गॉसिप नहीं करनी चाहिए, ज़्यादा बातें लोगों के बारे में नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर हम उनके बारे में ऐसी बातें कर रहे हैं तो लोग भी हमारे बारे में बातें तो करते ही होंगे। तो ये जो गॉसिप करना, किसी की बुराई करना, ये बहुत ही ब-, गलत बात होती है, बुरी बात होती है। जब हम अपनी, जब हम जो भी किए रहते हैं, जब हम किसी और के भी मुँह से सुनते हैं वही चीज़ें, तो हमें सुनकर बहुत ही ख़राब लगता है।
सो, यही यही चीज़ें चार्ल्स और पीटर के साथ भी हुई। तो स्टोरी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड सपोर्ट करिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.